यवस्कार, स्वागत है आपका आपके साथ मैं होमित गर्षुकला, छटवे चरण का रण जारी है, लगातार मद्दाता आपने घरों से निकल कर मद्दान कर रहे हैं, एक बज़े तक की तस्वीर के आज सबसे पहले आपको वो बता देते हैं प्रताबगण में एक बज़े तक 35.88% मद्दान हुआ है, भदोही में एक बज़े तक 35.85% मद्दान हुआ है, बस्ती में एक बज़े तक 40% मद्दान हो चुका है, लाल गंज में 38.13% मद्दान हुआ है, आजमगण में 38.37% मद्दान हुआ है, सिधार्थ नगर कि डुमरिया पर एक बज़े तक 37.66% मद्दान अब तक हो चुका है यह हम आपको दो पहर एक बज़े की तस्वीर बता रहे हैं और जिन लोगों ने अभी तक मद्दान नहीं किया है उनसे लगातार न्यूजे की यह अपील भी कर रहा है कि आप भी लोकतंत्र के समाह पर कहसा बनिये और म वेचरण में वोटिंग हो रही है और एक बज़े तक कहां पर कितने प्रतिशत मद्दान हुआ है वाकड़े हमाक के सामने रख रहे हैं देशाम तक इन आकड़ों में और बद्दाव आएगा क्योंकि विधूप बहुत जादा है जैसे इसे तफिश कम होगी और जादा माहूल है और हम प्रचंड बहुमत के साथ जीत दर्ज कर रहे हैं हमारे साथ हैं कांग्रेस के राज सभा सांसद और मशूर शायर इम्रान परताब गड़ी जो कि आज परताब गड़ पहुचे हैं और अपना वो काश करने के लिए पहुचे हैं तो आई एम इन से सीधे बा पर चुनाब पचार के लिए देश में बहुत शांदार महौल है और मुझे पूरा विश्वास है कि इंडिया गडबंधन भहुत आसानी के साथ बढ़त पर हैं और हर चरण के बाद परिडाम और बहतर हो रहा है और अच्छा हो रहा है महाल अच्छा हो रहा है कि पुर्व चंचल आते आते नहीं धuding भाषपा साफ उत्तर भाइरत वाजपा हाँ मैं केरल से ले के आंदर प्रदेश से लेकर के देश के हर राज्य में में परचार किया ज prophetic और बंगाल से लेकिए बिहार tillिया मैं कोई राज्य स्थाने मैं कॉपटी ने मुझे पूरे देश को feder參न भ सब्सक्राइब करें और मोदी जी के तमाम जो भी आरोप प्रत्यारोप वह भारत जोड़ो यात्रा से राहुल जी के खिलाफ जो नेरेटीब बनाने का प्रयास था वो सब भस्त हो चुका है आज पूरा देश राहुल जी की बातों पर भरुसा कर रही है और मोदी जी मंगल सूत्र भैंस और पता नहीं क्या क्या कर दे रहे हैं गरिमा से नीचे आ करके उस तो भरुसा नहीं कर रही है तो उनका घबराना उनकी भाशाई मर्यादा का टूटना लाजिम है सर आप जितने बड़े नेता हैं उससे भी ज्यादा बड़े आप सायर हैं तो सायर के माध्यम से सायरी के माध्यम से क्या बताना चाहिए देखे हम तो पूरए देश में यह बात कहते रहे हैं कि मुझप भाईचारे के दिवाने दिन ही लोटा दो वो सस्ती दाल सबजी के सुहाने दिन लोटा दो यह अच्छे दिन तो अम्मानि या डानी को मुबार्क हो हमें ऐसा करो साह्थ पुराने दिन हे लोटा दो वो पे जो है विवाकी से बात चीत करते हुए उन्होंने भाजपा के उपर जो है निशाना साधा और गडबंधन की सरकार बनने की बात कही रोहिस सिंग नियुजेटीन प्रताबगड प्रियागराज में गंभी रूप से बीमार महिला भी वोटिंग करने के लिए पहुंची आक्सीजन किट के साथ वोट देने पहुंची सत्तर वर्षी बज़ुर महिला मंजुला सिंग ने नियुजेटीन से बातचीत में कहा कि वोट जरूर डालिये मेरा लंस काफी डामेज है हाट का तो है वो इस्टेंट लगा है और डायविटिक हैं बहुत इसके बावदूद आप मादान करने आई हैं तो कितना महत्पूर आप मानती हैं लोकतंतर को मजबूत करने के लिए जो आपको मतादिकार मिला उसका प्रियोग करने आई है आप मेरे अलावाए मेरे लिए जो अधिकार मेरा है वो किसी को नहीं मिलेगा तो मुझको तो जानना ही पड़ेगा अपने अधिकार का इस्तमाल करने जानपुर में हमारे संवाता साकेत मिश्वा ने वोट देने के बाद बाहर आये लोगों से बातचीत किये हैं वो भी आपको दिखाते हैं देश ससक्त हो राष्ट शसक्त हो और विश्व में हमारा पर्चम लहरा है इस चीज को ध्यान में रखते हैं जो मेरी सरकार ईसी सशक्त होगी तो हमारा विश्व में पर्चम लहराएगा इस उमीट के साथ निम्मद्दान किया है देखे सबते पहले तो देश सक्तो नारी ससक्तीकरण का जो इतना कारेक्टरम चल रहा है हमारे हमारी सरकार उसे बहुत काम कर रही है तो नारी सुरक्षा नारी ससक्तीकरण ही नारी ससक्तिकरण नारी है महिला है तो जाहिर सी बात है कि और यह फर्स टाइम वोटर है यह देखिए यह इनके चेहरे की मुस्कान देखिए पहली बार आपने मद्दान किया है किन मुद्दों को लेकर आप युवा हो क्या लगता है कि जौनपुर में क्या कुछ नया होना को आप यहीं एक स्टेट किया है जाही जाँपुर में आप यही के रहने वाले हैं यहीं के वोटर है आप क्या को चहते हैं है अपने सांसात सेकिन मुद्दों को लेकर वोट किया है हमने में यह एजुकेशन के लिए किया है कि एक अच्छा इंस्टिट्यूट इस्टैबलिश किया जाए माई जो पुर्वांचल इनुवस्टी है उसको और विश्विश तर पर बढ़ाया जाए उसी के लिए हम मद्दान की हैं सुल्तानपूर में लोगों में घजब का उत्साह देखने को मिल रहा है वहां से जो तस्वीर आई है और लोगों का जो रियाक्शन है वो भी आपको दिखाते हैं सुल्टानपूर में हो रहे हैं मदान के दौरान मदाताओं में जबरदस उसाह देखने को मिल रहा है आप देख सकते हैं कि इस वक्त माता जी जो है वो विल्चेयर पर मदान के लिए पहुंचे हैं और तमाब लोग यहां पर मदान के लिए पहुंचे हैं उनसे बात करेंगे क्या लग रहा है इस बार किसके पच्छ में महौल है अब देखिए आपको क्या लगता है भाजपा को क्यों लोग लाइक करते हैं अपको क्या लगता है कि क्या मुद्दे हैं क्या हो मुद्दे दिखने वाले हैं जो भी चुनाव हो रहा है यहां पर उस चुनाव को अगर देखा जाए तो इस समय पूरे भारत में सिर्फ दो तरह के मद्दाता है एक जिनके आँख है जो विकास देख रहे हैं भविश्य देख रहे हैं प्रगती देख रहे हैं और साथी साथ वो यह देख रहे हैं कि आने वाला जो भविश है हमारा किसके हाथ में है और जहां तक मेरा अपना मानना यह है कि किसी पार्टी विशेश का नाम यहां नहीं ले सकते हैं यही है कि पिछले 10 साल में भारत में उदर डुमरियागंच से बारती जन्ता पार्टी की प्रत्याश्वी और सांसर जगदंबिका पाल ने बड़े अंतर से अपनी जीत का दावा किया और जिस तरह से डुमरियागंच लोगसवा में मतदाताओं की अपने घरों से निकल करके पूरे उत्सार उमंग के साथ बूतों पे लाइन लगी हुई है इस बात का कहीं न कहीं रिपोर्ट मतों से जीतने का संकेट दे रहा है और जिस तरह से आने के बाद पोर्टर्स का एक रिस्पॉंस एक चेहरे पुन के खुशी दिखाई पड़े बिगे लगता है उन्होंने मुझे अपनी परिक्षा में बहुत अउवल नंबर से पास किय कि मैं पिछले पंदरा वर्सों से यहां का प्रजी है तो कि अधर मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी ने कहा है कि विपक्षी कहते हैं कि बीजेपी चार सुपार नहीं करेगी इससे जाहिर है कि वो पहले ही हार मान चुके है अपकी बार चार सुपार फिर एक बार मोधी सरकार है आप पच्छी पार्टियों के बयान सुनेंगे तो वो कहते हैं नहीं कि चार सुपार नहीं होंगे प्रियागराज के पुलिस कमिश्णर रमित शर्मा ने निव्ज 18 से बातचीत में कहा कि प्रियागराज में शांतिपूर्वक मतदान हो रहा है उत्तर प्रदेश में मतदान के छटे चरण में जनपद प्रियागराज मतदान कर रहा है सुभा से लेके अभी तक शांतिपूर्ण मतदान जारी है पुलिस प्रबंद पुक्ता रूप से किये गए हैं जिससे शांतिपूर्ण रूप से मतदान हो सके और विभिन पुलिस की काईयां जो इन मतदान को शांती पूर्ण रूप से संपन कराने में लगी हुई है उनको विशेश निर्देश दिये गए हैं कि हम सभी लोगों को फैसिलिटेटर के रूप में यहाँ पे रहना है जिससे इस मतदान के पर्व में, इस मतदान के उत्सव में सभी लोग उत्सवा के साथ प्रतिभाग कर सकें इसका लवा प्रियागराज के डियम नौनीत सिंग चहल ने लोगों से ज़ादा सज़ादा संख्या में वोट करने के अपील किया है वो भी आपको रिखाते हैं और इसके अलावा इलहाबाद सीट पर हुआ है तो किस तरह से अभी और मदान बढ़ने की संभावना है देखिए अभी हम विभिन बूस का विजिट करके आए हम और पुलिस कमिशनर सर और जहां भी हम देख रहे हैं अब हाँ पर अच्छी संख्या में मददाता आ रहे है जोनपुर की पूरू सांसत धनजे सिंग ने कहा है कि बीजेपी की जीत होगी और चार सू पार का बीजेपी का नारा सच हो सकता है बाजपा की जीत होगे यह नारा लगा है कि 400 पार्क यह जो नारा है देखिए दो बार नारे लगे थे वार्चेंटा पार्टी की तरफ से 14-19 में और दोने नारे उनके सफल हुए हैं तो इसलिए भी हम सवाल नहीं खड़ा कर सकते हो सकता है नारा भी उनका सफल हो उदर प्रताबगण की बीजेपी प्रत्याश्वी संगम लाल गुपता ने कहा है कि जनता का विश्वास मोदी जी के साथ है और बीजेपी 400 पार करेगी दिखिए, 400 के पार है, मोदी जी ने जो गारंटी दिया है, जनता ने विश्वास किया है, और जनता का विश्वास मोदी जी के प्रत अटूट है, और आज तक, क्योंकि मोदी जी देश की सिवा कर रहे हैं, देश की भविश्व को आने वाला कल का जो भारत है, वो एक कॉंग्रेस नित्या प्रमोत तिवारी ने का कि देश में इंडिया गडबंधन की सुनामी चल रही कि जैसा पहले दूसरे तीसरे चौथे और पांचवे चरण का मद्दान हुआ है कि हर बार कुछ नो कुछ इंडिया गडबंधन के पक्ष में और आधी वरती जा रही इस छटे राउंड तक आते आते ही राजनेतिक सुनामी आ गई है इंडिया गडबंधन के लिए आज हर वर का समाज का आदमी मद्दान कर रहा है पूर्वक्रिक्टर कपिल देव ने लोगों से मतदान करने की अपील की है उन्होंने काए कि बर्चड कर बंतान के मुक्र चुनावायोगत तो राजी उकुमान ने कहा कि देश में शांदार तरीके से लिए ने रहे हैं पूरे कंट्री में चरूर बोट डालना चाहिए यूथ को हर किसी को बोट डालना और इस वार हमने कोशिश भी बहुत किया कि इसको बहुत ही समाविशी बनाए समाविशी यानि घर में अगर कोई जाना चाहता है मैंने पिताजी से कहा कि आपका बोट घर में डलवा देगे बहुत किया तो आप पूरी कंट्री में बहुत अच्छी बोटिंग हो रही है यानि आप जमो कश्मिर देखिये कितनी अच्छी बोटिंग हो रही है आप तिरपुरा में देखिये बंगॉल में देखिये हर जगा में तमिलनाडू देखा आपने केरिला देखा करनाटका देखा आंद्रा तिलंगाना मद्यप्रदेश राजिस्थान में किस तरह से फोटो देखिये कितने खुस्सूरत फोटोस हैं